नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर स्वागत है। हम लोग अभी मौजूद हैं नासिक मुंबई हाईवे के पास वासिंदी में, जो ईदगाह मैदान है, जहाँ किसान long_march का स्थायी पर अस्थायी पड़ाव पड़ा था, जहाँ किसान दो दिनों से रुके हुए थे। और कल सरकार रात में जिस तरीके से इनकी सभी मांगों को पूरी तरह से मान लिया है, उसके बाद आज इन किसानों ने अपना आंदोलन स्थगित स्थगित करने का ऐलान किया है। इनका कहना है सरकार ने इसका अधिकतर मांगें मान ली हैं और इस सरकार ने इसका ज़मीन पे इम्प्लीमेंटेशन भी शुरू कर दिया है, इसीलिए ये लोग अपना आंदोलन स्थगित कर रहे हैं और ये यहाँ से अपने घरों की तरफ जाएंगे। तो इस किसान आंदोलन में जो नेता थे, जो किसान मजदूर दोनों नेताओं थे, उनसे बात करके समझने का कोशिश किया ये मांगें क्या थी और किस पे सरकार का रवैया कैसा रहा है और आगे का रास्ता, आगे इन्होंने क्या निर्णय लिया है।
गवर्नमेंट ने लिया हुआ फ- फैसला हा मोर्चे करे के बा, बारे में बाजू में था। बहुत सारे मांगे उसने सकारात्मक अ, मानी है और वो अमल बजावने के लिए उब- उधर अपना प्रशासन को काम काम पे लगा दिया है और उसका संदेश हमें आया है, इसलिए हमने आंदोलन स्थगित करके हम वापस चल रहे हैं।
हम लोग लगातार आज का छठवां दिन है। हम दिंडोरी से लेके शाहपुर वसित गांव तक हम लोग चलकर आए। यहाँ पर हमारा long_march का कल नाइट को हमारा यहाँ पे मुक्काम था और आज हमारी एक सभाएं हुई। इस सभा के अंदर हमारा किसान long_march का जो प्रतिनिधिमंडल था, उन्होंने जो हमारी मांग रखी थी विधिमंडल के अंदर, जो चार बजे कल विधिमंडल का कामकाज चालू हुआ, परसों चालू हुआ, ये दो तीन दिन लगातार विधिमंडल में हमारा प्रतिनिधिमंडल के साथ बातचीत हुआ। जो हमारी मांगे थी वो लगभग सत्तर टक्का हमारी मांग सरकार ने मान ली है, उस पर इम्प्लीमेंट हुआ है। कल रात को कलेक्टर हमारा जो अ, राज्य का मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री जो है, इन्होंने अपने कलेक्टर से ऑर्डर निकाला और कलेक्टर ने अपने ऑर्डर निकाल कर हमारे गांव में जो म्हणजे तलाठी है, मंडल अधिकारी है, प्रांत है, एसडीओ है, तहसीलदार है, तो प्रैक्टिकली काम चालू हो गया है। तो हमारा प्रैक्टिकली काम चालू हो गया, इसलिए हमने ये long_march यहाँ रोक दिया है। अब हम हमारे गांव पे वापस जा रहे हैं।
इस जीत की, इस जीत की क्या संदेश है, जो कि एक बहुत बड़ा जीत है जिसमें किसान ने सारी मांगे दिल- सरकार ने मानी है और उसके बाद आप लोग वापस जा रहे हैं और इम्प्लीमेंटेशन तक शुरू हो गए है, बता रहे हैं। इसका क्या संदेश है आगे के आंदोलनों के लिए?
हाँ, हम जो हमारी जो मांगे थी, तो हमारी प्रमुख मांगे थी, चौदह मांगे थी। उसके अंदर हमारी पहली मांग थी कि जो किसान अपना प्याज बोता है वो किसान को दो हज़ार रुपया क्विंटल से दर मिलना चाहिए, वो किसान को छः सौ रुपया अनुदान मिलना चाहिए, किसान बच जाए। और भी कोई फसल है जैसे कपास है, सोयाबीन है, और दूध है, अंडी है, पनीर है, इन किसानों को इसका मुआवजा अच्छी तरह मिलना चाहिए, ये भी हमारी मांग थी। सही के साथ हम लोगों ने दूसरी जो मांग थी, हमारी डिमांड थी, वो डिमांड थी हमारी जो वो फॉरेस्ट एक्ट के अनुसार जो किसान अपनी खेती बोता है वो किसान की खेती चार हेक्टर तक उसके नाम पर होनी चाहिए, वो भी हमारी मांग गवर्नमेंट ने मान ली है। तीसरी हमारी जो मांग थी कि अपंग, निराधार, विधवा, अप्रत्यक्त जो महिला है, है इनका जो मानधन है वो बढ़ना चाहिए। जो विधवा महिला है, है इसका चालीस साल से ऊपर जाने के बाद वो पगार बंद हो जाता था, वो अभी चालू रहेगा, ये हमारी मांग मान ली है। इसी के साथ हमारा आशा वर्कर्स है, आंगनवाड़ी है, इनकी भी हमने मांग रखी है। रेशन कार्ड की हमारी मांग है। जहाँ तक बांधकाम कामगार जो है हमारा, उनका भी जो मांग था वो भी इन्होंने मान लिया, उस पर इम्प्लीमेंट चालू हो गया है। क्या रोजगार हमी का जो मांग था उस पर भी हमारा इम्प्लीमेंट हुआ है। तो जो जो हमारी चौदह प्रकार की कर्जा मुक्ति की जो मांग है, कम से कम लाखों की जायदाद से किसानों को ऋण अभी भी माफ़ नहीं हुआ है, वो भी इन्होंने मान लिया, हम लोग अभी वो तुम्हारा ऋण माफ़ करेंगे। तो ये इम्प्लीमेंट चालू हो गया है।
ये long_march जो निकला था, ऐसा long_march 2018 को भी निकला था। किसानों की जो मांगे हैं, जो देश भर में, दुनिया भर में ऐसे ही है। अर्बन पीपल का, किसी भी गवर्नमेंट का ध्यान किसानों की तरफ नहीं जाता, वो गांव में रहते हैं, इसीलिए ऐसे मोर्चे करने पड़ते हैं। पिछले 20-25 सालों से किसानों की तरफ किसी का ध्यान नहीं था। जब 2018 में किसानों ने long_march निकाला, तब उससे प्रेरणा लेकर दिल्ली का आंदोलन बड़ा जो हुआ, जो तीनों काले कृषि कायदे हैं वो वापस लेने पड़े। तो ऐसे ही जो अभी किसानों का आंदोलन अभी स्टैग्नेट होता है ऐसा लोग बोलते हैं, उनको ये इस आंदोलन से और प्रेरणा मिलेगी और राज्य राज्यों में ऐसे आंदोलन फिर से खड़े होंगे और संयुक्त किसान मोर्चा होगा, A I K C C all India Kisan coordination committee होंगी, इसके तर्ज पर और बड़े-बड़े आंदोलन होंगे जिससे किसानों की मांगे और उनके सवालों का हल मिल सकता है।
हमारे साथ अभी जो किसान long_march में शुरुआत से शामिल रहे मजदूरों के नेता बी एल कराड़ साहब हैं, जो सी I T U राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी हैं और इस किसान मोर्चे के साथ भी संघर्ष में शामिल थे, क्योंकि इसमें मजदूरों के भी कई मुद्दे थे जिसका भी समाधान हुआ है। तो कराड़ साहब, ये पूरे जो सरकार ने आश्वासन दिया या आप लोगों के हक में फैसला लिया है, उसको आप कैसे देखते हो?
देखो, ये long_march सात दिन से चल रहा था। हमने चौदह मांगे सरकार की तरफ किया था, उसमें से मेजॉरिटी मांगों के बारे में बहुत ही अच्छी चर्चा हो गई और सरकार को ये मांगे अ, माननी पड़ी है। फॉरेस्ट राइट एक्ट की अमल बजावनी का बड़ा सवाल था, उसके बारे में भी सरकार ने एक सकारात्मक भूमिका लिया है और उसमें जो भी दिक्कतें हैं उसको स्टडी करके उसको दुरुस्त करने के लिए कमेटी बनाई है, जिसमें अपने अ, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के central committee member comrade JP Gavit रहेंगे और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के एमएलए कॉमरेड विनोद निकोले रहेंगे, तो ब- वो सवाल भी हल हो जाएगा।
चला अरे लवकर चला।
दूसरी जो है कि प्याज का भाव बढ़ाने की बात थी।
हो अध्यक्ष महाराज, गप्पा मारायचा टाइम आहे का? कामाला लागा ना।
जब हमारा long_march शुरू हुआ तो एक रुपया भी सरकार ने जाहिर नहीं किया था।
चला लवकर, ए लवकर, एक मिनिटात बंद होईल आता।
अभी सरकार ने हर क्विंटल के पीछे तीन सौ पचास रुपये।
चला लवकर पळा।
अनुदान देने का निर्णय जाहिर किया है और वैसा कल लिखित रूप में उन्होंने अपने को आश्वासन दिया है। साथ में अस्सी हजार किसानों का कर्ज माफी का सवाल पेंडिंग था, उसको भी सरकार ने मान्यता दिया है। साथ में ही जो क्या प्याज आने वाला है उस टाइम में भी भाव गिरते हैं, तो उसको जो आ, क्या करना चाहिए उसके बारे में उसका उपाय सुझाने के लिए कमेटी बनाई गई है। उसमें भी हमारे किसान सभा के नेता कॉमरेड अजीत नवले वो कमेटी में रहने वाले हैं। तो किसानों के उपज को सही दाम मिलना चाहिए, इसके लिए सरकार ने इंटरवेंशन करना चाहिए, उसके इसके बारे में उन्होंने मान लिया है और उसमें सकारात्मक भूमिका लिया है।
इसके अलावा श्रमिकों के जो सवाल थे कि पहले किसान मार्च है जिसमें किसानों मजदूरों के भी सवाल हैं, उन सवालों की क्या स्थिति है?
यह बहुत ही, जब यह पूरा चर्चा हो रही थी हमने कामगारों के भी सवाल सरकार के सामने रखे थे। आंगनवाड़ी आशा कर्मचारी उनके सवाल थे, उनको मानधन बढ़ाने की बात थी, तो उन्होंने अपनी मांगों के ऊपर विचार करके पंद्रह सौ रुपये आशा कर्मचारी को बढ़ाने का निर्णय किया है और आंगनवाड़ी को भी पंद्रह सौ से सत्रह सौ रुपये बढ़ाने का निर्णय किया है। ये बहुत बड़ी बात है। आंगनवाड़ी कर्मचारियों को ग्रेच्युटी लागू करने का बात हमने रखा था, तो उसके बारे में भी उन्होंने बोला है कि हम इस बारे में पॉजिटिव है, हम थोड़ा अभ्यास करके उसके बारे में निर्णय करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का इसके बारे में डिसीजन है। आ, तीसरी बात थी कॉन्ट्रैक्ट लेबर के बारे में, बहुत बड़ा सवाल था महाराष्ट्र में, पूरे देश में, और कॉन्ट्रैक्ट लेबर की बहुत शोषण होता है, उनको मिनिमम वेजेस नहीं मिलता है, E S I provident fund नहीं मिलता है, और ठेकेदार लोग उनका बहुत शोषण करते हैं, प्रिंसिपल एम्प्लॉयर भी शोषण करता है। तो ये बात हमने रखी थी, तो अभी उसके बारे में भी निर्णय हुआ है कि कंत्राटी कामगार को उनका वेतन उसके खुद के अकाउंट में कैसा दिया जाएगा, इसके बारे में सरकार सोचेगी, और बाकी जो भी कानून है E S I provident fund से लेके बोनस तक सभी कानून का लाभ उनको मिलेगा, इसके लिए व्यवस्था की जाएगी, ऐसा भी लिखित रूप में आश्वासन अभी इस मोर्चे के बाद मिला है। तो कामगारों के कुछ सवालों जो हमने उनके सामने रखा था वो रखा है। साथ में ही आ, सरकारी कर्मचारियों को आ, पुरानी पेंशन योजना लागू करने के बात है, हमने उनको बोला था कि आप डिक्लेयर करो, मगर उन्होंने नहीं माना है। मगर उन्होंने ये बोला है कि तीन महीने के अंदर हम इसका अभ्यास करने के लिए एक समिति रखा है और हम इसमें सकारात्मक है। तो जो भी किसानों की चौदह और कामगारों की जो चौदह मांगे थी, हर एक मांग के बारे में आगे हम आए हैं और इसका अमल करने के लिए ये long_march ने उनको बाध्य किया है।
जैसा कि आपने किसान नेताओं को सुना, ये पह, ये बहुत बड़ी जीत है किसान और मजदूर दोनों के लिए, क्योंकि सरकार ने पहला ऐसी ऐसा किसान मोर्चा निकला जिसमें सरकार ने किसानों के साथ साथ जो कर्मी, आशा कर्मी और आंगनवाड़ी कर्मी है, उनके मानदेय में बढ़ोतरी की बात की है। इसके साथ साथ जो कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारी है, इनके भी आगे सर्विस को बेहतर करने की मांग जो इनकी थी, इनको बेहतर माना है सरकार ने। और इसके अलावा सरकार ने इनको यहाँ से मैदान से घर वापसी के लिए फ्री में रेलवे ट्रेन की व्यवस्था करी है, जो वासिंदी से लेके वासिंदी से ये लोग ट्रेन में नासिक की तरफ जाएंगे और इसकी टिकटें, इनको टिकट लेने की जरूरत भी नहीं है। ये टिकटें महाराष्ट्र सरकार ने इनको यहाँ पे भिजवा दी है मैदान में, जिसको डिस्ट्रीब्यूट करके लाइन में दिया जा रहा है और ये टिकट लेके ये लोग अपने अपने घर की तरफ जा रहे हैं। इसके साथ साथ लेकिन किसान नेताओं ने साफ चेतावनी भी देते हुए कहा है, अगर सरकार ने कोई भी छल करने की कोशिश करी इस बार इनके साथ, तो ये मोर्चा और बड़ी तादाद में और बड़ी संख्या में लेके आएंगे और इस बार फिर पीछे से नहीं हटेंगे। अभी के लिए बस इतना ही, देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। धन्यवाद।